हेलो दोस्तों, ना समोसा ना कचौरी, आज हम बनाएँगे एक कप सूजी से बहुत ही टेस्टी नाश्ता। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो ये हमने गैस में एक पैन रख दिया है। पैन में हम दो चम्मच तेल डाल लेंगे। तो तेल को थोड़ा गर्म होने देंगे और गैस को लो पे ही रखेंगे। आधी छोटी चम्मच जीरा डाल लेंगे। एक चम्मच हम सफ़ेद वाले तिल डाल लेंगे। पसंद हो तो डालिएगा, नहीं तो आप स्किप कर दीजिएगा। उसके बाद दो से तीन हरी मिर्ची को बारीक कट करके डाल देंगे और इन्हें सारी चीज़ों को थोड़ा सा भून लेंगे। तो गैस को लो पे ही रखेंगे और तभी हम इसको भूनेंगे कुछ सेकंड के लिए। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा चिली फ्लेक्स भी हम डाल देंगे। तो अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्ची आप अपने हिसाब से रखेगा। तो इसे भी हम थोड़ी कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें हम डाल देंगे पानी। तो पानी हम दो कप इसमें डाल रहे हैं। तो पानी डालने के बाद हम नमक डाल लेंगे स्वाद के अनुसार। तो आधी छोटी चम्मच हमने नमक डाला है, तो नमक को मिक्स कर लेंगे और गैस को मीडियम पे कर देंगे और हल्का सा उबाल आने के बाद हम इसमें डाल देंगे एक कच्चा आलू हमने ग्रेट कर लिया था। तो बारीक वाले ग्रेटर से हमने इसे ग्रेट किया है, तो इसे डाल देंगे और एक से डेढ़ मिनट तक इसे थोड़ा सा पकने देंगे और उसके बाद एक कप सूजी हम इसमें डाल देंगे। तो दो कप हमने पानी डाला था और एक कप हमने सूजी डाला है। उसके बाद हम धीरे धीरे करके इसे ऐसे करके और मसलते हुए बढ़िया सी इस पर गुठलियाँ ना पड़े तो चलाते रहेंगे और गैस को लो पे करते हुए और इसे बढ़िया सा पका लेंगे जब तक ये डो नहीं बन जाता। तो इसे चलाना हम बिल्कुल भी बंद नहीं करेंगे, ऐसे ही चलाते रहेंगे इसको और गैस को लो पे ही रखेंगे ताकि जो सूजी और आलू है वो भी अच्छे से पक जाएगा और ये एकदम सॉफ्ट सा डो बन जाएगा। तो ये नाश्ता बहुत ही जल्दी बन जाता है, कोई भी झंझट नहीं है इसे बनाने में और कुछ भी बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं है। तो कभी भी कुछ चटपटा या टेस्टी सा वैसा खाने का मन करे तो आप इसे बना सकते हैं दस मिनट में। तो ये आप देखिए बढ़िया सा डो बन के तैयार हो गया है। तो गैस को बंद कर देंगे और उसके बाद इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो इधर हमने एक बाउल लिया है, तो बाउल में रख देते हैं इसे और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे जब तक ये हाथ लगाने लायक ना हो जाए। तो इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तो ये हल्का सा ठंडा हो गया है। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा धनिया की पत्तियाँ डाल देंगे। तो आप चाहें तो जब गैस में इसे बनाएं, जब हम पैन में था तो तभी आप पानी में ही धनिया की पत्तियों को डाल सकते हैं। तो हम अभी डाल रहे हैं, हम भूल गए थे डालना। तो इसको क्या करेंगे, बढ़िया सा डो बना लेंगे ऐसे करके, जैसे हम आटे का डो बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही मसलते हुए और एकदम सॉफ्ट कर लेंगे इसको।
तो ये आप देखिए सॉफ्ट सा डो बन के तैयार हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, हाथों पे थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और इसमें से एक मोटी मोटी लोई निकाल लेंगे, क्योंकि जो सूजी और आलू है वो तो वैसे भी हमने पहले ही पका लिया है तो इसमें कच्चा कुछ नहीं रहेगा। तो थोड़ा मोटे मोटे से ही लोई हम निकाल रहे हैं इसकी और इसे टिक्की की शेप दे रहे हैं। तो आप कैसे भी इसको बना सकते हैं, जो भी शेप आपको पसंद हो। तो ऐसे ही करके बनाते हुए और सारी तैयार कर लेंगे। तो ये सारी तैयार हो गई हैं। तो चलते हैं गैस की तरफ। तो इधर हमने तेल गरम करने रख दिया था पहले ही, तो तेल को थोड़ा तेज़ गरम रखेंगे। गैस को हमने हाई पे ही करा हुआ है और एक एक करके इसे डाल देंगे। तो सारी टिक्कियाँ एक ही बार में इसमें आ गई हैं। तो थोड़ी देर इसे बनने देंगे, एकदम से नहीं पलटेंगे। उसके बाद हम इसे पलट लेंगे। तो ऐसे ही करके और दो तीन बार हम इसे पलटेंगे तो एकदम करारी सी बन जाएंगी ये। तो ऐसे ही बनने देंगे। लो सॉरी हाई और मीडियम के बीच में हम गैस को कर लेंगे और इसे बढ़िया सा बनने देंगे। शुरू में हम गैस को हाई पे ही रखेंगे। तो ये आप देखिए हल्की हल्की बननी शुरू हो गई हैं। तो अच्छी करारी बन गई है ये एकदम से। तो ये थोड़ी पीली सी हैं इसलिए करारी दिखनी दिखने में नहीं लग रही हैं, लेकिन ये बिल्कुल बढ़िया सी बन गई हैं। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। तो थोड़ा सा साइड में रोक लेंगे और इसे निकाल लेते हैं। तो ये आप देखिए पूरा ही हमारा आलू का और सूजी का नाश्ता बनके तैयार हो गया है। तो अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और कमेंट में हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा और आप हमारी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, तो वो ज़रूर बताइएगा। और इसे सॉस, चटनी या चाय के साथ आप खा सकते हैं। Thank you.